हाँ तो अब देखिए आज की वेरी इंपॉर्टेंट theorem है आपकी 12.8, 12.8। ये करे बिना 12.3 करने का कोई मतलब नहीं है, क्योंकि 12.3 जो है वो इस पर पूरी टोटली बेस्ड है, ठीक है। और थ्योरम्स भी एग्जाम के अंदर आ जाती है, ठीक। कुछ बच्चे theorem नहीं पढ़ रहे हैं, सिर्फ एक्सरसाइज पढ़ रहे हैं, theorem आ गई तो एक्सरसाइज पढ़ क्या करोगे, ठीक है। तो थ्योरम्स प्लस एक्सरसाइज दोनों पढ़नी है। तो ये यूँ कहना चाह रही है आपसे कि the angle made by an arc on centre is 2 times of angle made at any point of remaining part. वो रिमेनिंग Circle नीचे लिखा हुआ है, रिमेनिंग Circle, ठीक है। यानी एक चाप द्वारा वृत्त के केंद्र पर अंतरित कोण वृत्त के शेष भाग के किसी भी बिंदु पर अंतरित कोण का दोगुना होता है। सबसे इंपॉर्टेंट theorem है। पहले समझो कि इसके डायग्राम आता हूँ मैं आपको, कितने डायग्राम पॉसिबल है, कौन कौन से angle की बात कर रहा हूँ। जैसे ये सेंटर पॉइंट है, हम एक चाप द्वारा, यानी कोई भी एक आर्क ले लो, सपोज ये अपने एक आर्क ले लिया, एक चाप ले लिया जिसका नाम है ए बी, समझ पा रहे हो। इस चाप द्वारा सेंटर पर, इस आर्क द्वारा सेंटर का मतलब केंद्र पर कोई angle बन रहा है, सपोज कोई भी angle बन रहा है, समझ गए। ये जो angle बन रहा है ये इस Circle की दूसरी शेष किसी भी बिंदु पर, समझ पा रहे हो, उस पर अंतरित कोण का दुगुना होता है, समझ पा रहे हो। दुगुना का मतलब अगर ये यहाँ पर जितने भी डिग्री का है, जैसे मैंने यहाँ एक angle बना दिया, ये वाला angle, इसका मतलब कि अगर ये 50 डिग्री है तो ये 100 डिग्री है, मान के चलना है। मतलब इससे ये दुगुना होता है सेंटर पर बनने वाला angle. या ये पॉसिबल है, या फिर मैं एक डायग्राम और बनाऊं इसी का, तीनों डायग्राम आपको एग्जाम के तो बना के आने हैं। जैसे मैं कहूँ कि सपोज अपने आर्क अभी यहाँ लिया था, अब एक आर्क लेते हैं सपोज सीधा, जो इसका diameter होता है, व्यास होता है, ये ए, ये बी, बीच वाले को यहाँ पर भी ओ नाम दे सकते हो आप, इसको सी दे देना, इसको भी ओ दे दिया। जैसे ये अपने एक बात करी तो यहाँ सेंटर पर जो angle बन रहा है, आपको पता है स्ट्रेट लाइन है, सरल रेखा है, तो कितने डिग्री angle है, ए ओ बी कितने डिग्री का है, यहाँ पर ए ओ बी 180 डिग्री का, क्योंकि स्ट्रेट लाइन पर बनने वाला angle 180 डिग्री होता है। तो इससे बनने वाला angle ये वाला, ये कितने डिग्री होगा समझ गए, 90 डिग्री होगा, क्योंकि इससे ये आधा होता है या फिर इसका ये डबल होता है, दुगना होता है, बात एक ही है। चलो ये मेरी बात अगर आप समझ गए तो ये भी इसी प्रॉपर्टी को लागू करता है, इसी theorem को लागू करता है। ऐसे ही तीसरा डायग्राम भी पॉसिबल है। जैसे ये कोई Circle है, ये इसका सेंटर पॉइंट केंद्र बिंदु है, और इधर अपने आर्क ले लिया। देखो क्या तरीका बताता हूँ मैं आपको, डायग्राम तीन क्यों बन सकते हैं। देखो यहाँ आर्क बना, अपने ए भी लिया, ऐसा मान लो कि ये सेंटर पॉइंट से नीचे है, ये सेंटर पॉइंट पर है मतलब सीध में, और ये सेंटर पॉइंट के ऊपर है केंद्र बिंदु। सेंटर पॉइंट का मतलब ओ, केंद्र बिंदु। यहाँ अपने सपोज आर्क लिया, चाप लिया ए बी, मेरी बात समझ पा रहे हो। इन तीनों के अलावा चौथा डायग्राम नहीं बनेगा इस डबल दो गुने में, ठीक है। इन तीनों में ये प्रॉपर्टी काम करती है, ये मतलब theorem काम करता है, ये जैसे सेंटर पे angle बन रहा है, ठीक है।
इस ये angle इसका दुगना होगा, मतलब यहाँ जो angle बन रहा है ना वो इससे दुगना होगा, इसका नाम दे दिया सी। तो तीन डायग्राम इस theorem के अंदर बनना पॉसिबल है, तीनों डायग्राम आपको एग्जाम के अंदर बना के भी आना है, समझ पा रहे हो। और उसका मैं तरीक, तरीका ट्रिक बता दूं, ट्रिक यही है कि सेंटर से नीचे, सेंटर के ऊपर, मतलब बिल्कुल बराबर, और ये आ जाएगा सेंटर के ऊपर, समझ पा रहे हो, ये ध्यान रखना। कौन, आर्क, आर्क की बात कर रहा हूँ मैं भी। चलो ये तो अपना हो गया डायग्राम, ठीक है। अब मेरी बात समझना, हमें गिवन क्या है, गिवन का मतलब दिया है, क्या दे रखा है अपन को, अपन दे रखा है चाप द्वारा वृत्त के केंद्र पर अंतरित कोण वृत्त के शेष भाग के किसी बिंदु पर कोण का दोगुना होता है। तो इसका मतलब हम तो गिवन में लिख दिया आपके लिए कि angle subtended by arc A B to centre O, ठीक है, यानी कि आर्क ए बी के द्वारा सेंटर ओ, वो तो angle है A O B, and angle on remaining part is A C B, remaining part पे angle बनना है ए सी बी, वो चाहे कोई सा भी डायग्राम के लिए हो, सेम थ्योरी रहेगी कि चाप ए बी द्वारा केंद्र ओ पर अंतरित कोण तो है A O B, A O B, A O B, और शेष जो रिमेनिंग पार्ट पे बन रहा है वो है ए सी बी, चाहे ए सी बी यहाँ बोल दो, चाहे यहाँ बोल दो, चाहे यहाँ बोल दो, समझ पा रहे हो ना, ये रूल है। ये हंड्रेड वगैरह मिटा देना, ये तो मैं आपको समझाने के लिए लिखा था, बाकी चलो मैं आगे स्टार्ट करते हैं अपन। और हमें प्रूव क्या करवाना है वो समझो। टू प्रूव, टू प्रूव का मतलब सिद्ध करना है। देखो मैं जैसी थ्योरी लिख रहा हूँ statement वैसे होनी चाहिए, क्योंकि ये बिल्कुल वेरी इंपॉर्टेंट है, थ्री मार्क्स में आ सकता है क्वेश्चन, ठीक है। तो प्रूव हमें क्या करना है कि जो यहाँ सेंटर पे जो angle बन रहा है, यानी कि जो angle ए ओ बी है वो इतना पावरफुल है, मेरी लैंग्वेज को समझना आप, इतना पावरफुल है कि जो ए सी बी है ना उसको दो से गुणा करेंगे तब जाके इसके बराबर आएगा, समझ गए। इसका मतलब ये हुआ कि ए सी बी से ए ओ बी दुगना है, लेकिन आपको लिखना नहीं आएगा ये अगर मेरे लैंग्वेज से नहीं लिखोगे तो। यानी कि जो ए ओ बी इतना पावरफुल है, मतलब इतना ऐसे दोगुना है, इतना पावरफुल है कि ए सी बी को दो से मल्टीप्लाई करोगे ना तब जाके वो ए ओ बी के बराबर होगा, समझ पा रहे हो, ठीक है। ये प्रूव करना था, इसके लिए हम कुछ कंस्ट्रक्शन करेंगे, मेरी बात को समझना, कंस्ट्रक्शन करेंगे यानी कि रचना करेंगे। रचना क्या करेंगे कि देखो हम डायरेक्ट तो इसको ऐसा सॉल्व कर नहीं सकते, तो यहाँ सी से एक लाइन ड्रॉ करेंगे, ओ से होती हुई, सेंटर ओ से होती हुई, ठीक है, सेंटर ओ से होती हुई पी तक जाएगी, ऐसा मान लो, यहाँ पी कोई पॉइंट दे देंगे, ठीक है, कुछ भी दे सकते हो, कोई इशू नहीं है कि पी दे, कुछ भी दे सकते हो। ऐसे अपन तीनों डायग्राम के अंदर थोड़ा सा इसको प्रोड्यूस कर देंगे, ठीक है। तो अपन लिखेंगे कंस्ट्रक्शन में produce C, produce C to P through O, ठीक है, यानी कि सी को पी तक बढ़ाया ओ से होते हुए, ओ से होते हुए। अब ये देख सकते हो सी को पी तक ओ से होते हुए बढ़ाया, एक ही बात है, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता। इसके बाद देखो अब अपन चलते हैं प्रूफ में, ठीक है, टू प्रूफ काफ़ी इजी है उपपत्ति, लेकिन अच्छे से समझ के करना। देखो यहाँ अपन तीनों डायग्राम को जरा देखें तो अपन को ये पता चले कि अगर अपन ट्राइंगल की बात करें, जैसे मैं बात करूँ ए सी ओ की, ए सी ओ की, ए सी ओ की, तो आपको नजर आ रहा होगा ओ से लेके ए तक ये इसकी रेडियस है, त्रिज्या है, ओ से लेके सी तक ये भी इसकी त्रिज्या है, चाहे इसकी बात कर लो त्रिज्या है, त्रिज्या है, रेडियस है, समझ पा रहे हो। इसका मतलब ये जो ट्राइंगल है ए ओ सी, ये भुजा इस भुजा के बराबर, ये भुजा यानी ये साइड इस साइड के बराबर, इसका मतलब जो ये ए ओ सी है ये ट्राइंगल बन गया आइसोसेलेस ट्राइंगल, क्योंकि जिसकी दो साइडें बराबर होती है वो समद्विबाहु त्रिभुज होता है। आइसोसेलेस का मतलब समद्विबाहु त्रिभुज, तो यानी कि अपन ये लिख सकते हैं ट्राइंगल ए ओ सी, ए ओ सी बोल दो चाहिए, triangle A O C is a is an isosceles triangle, ठीक है, यानी कि त्रिभुज ए ओ सी एक समद्विबाहु त्रिभुज है, ठीक है, ये एक समद्विबाहु त्रिभुज है जिसकी दो साइडें बराबर है। क्यों है? रीजन ये है, हुज इक्वल साइड्स आर कौन कौन सी है, ओ ए बराबर ओ सी, ब्रैकेट में क्या लिख देंगे, radius of circle, radius of a circle, Hindi वाले बच्चे लिख देंगे जिसकी ओ ए बराबर ओ सी भुजाएं बराबर, रीजन क्या हो गया, त्रिज्याएं हैं, वृत्त की त्रिज्याएं हैं, समझ गए, वृत्त की त्रिज्याएं हैं, ये इसका रीजन है, इस वजह से ये क्या हो गया, आइसोसेलेस ट्रायंगल हो गया। तो एक बात बताओ कि अगर आइसोसेलेस ट्रायंगल है जिसकी ये साइडें बराबर हैं, ये दोनों भुजाएं बराबर हैं, तो आपको छोटी क्लास में पढ़ा होगा कि बराबर भुजाओं के सम्मुख कोण बराबर होते हैं, यानी कि इक्वल साइड के opposite angle आर इक्वल, समझ पा रहे हो। तो यहाँ अपने पास जैसे कोई सा भी ट्रायंगल पकड़ लो, तीनों सेम ही डायग्राम है, एक कोई सा डायग्राम उठा लो, जैसे अपने ओ ए बराबर है ओ सी के, ओ ए के सामने कौन सा angle है, मैं आपको ऐसा बताता हूँ, चलो अब इजी पड़ेगा। ट्रायंगल ले लेते हैं अपन, ये ए ओ सी, तो चलो ऐसा मान लेते हैं ए ओ सी। अब एक बात बताओ, ओ ए और ओ सी बराबर बता रहे हैं अपन, तो ओ ए के सामने वाला angle कौन सा angle बन गया ए सी ओ, समझ पा रहे हो, बीच में सी आना चाहिए, और ओ सी के सामने कौन सा ए, यानी कि ओ ए सी, समझ गए आप। अब आपको समझ आ जाएगा, डायग्राम वही है, बस मैंने आपको अलग से बता दिया। तो ये रीजन क्या हो गया इसका, ए सी ओ बराबर ओ ए सी का रीजन क्या हो गया, रीजन लिख देना opposite angle of equal sides, ठीक है, बराबर भुजाओं के सम्मुख कोण, बराबर भुजाओं के सम्मुख कोण हमेशा बराबर होते हैं। काम की चीज निकल के आ गई है। अब मैं आपको एक नई चीज सिखाता हूँ, exterior angle प्रॉपर्टी, यानी कि त्रिभुज का बहिष्कोण कैसे निकालते हैं। जैसे एक बात बताओ, जैसे कोई ये ट्रायंगल है, पहले समझना पूरी बात को, इसको मैं थोड़ी लाइन को आगे बढ़ा दूँ तो ये इसका बाह्य कोण हो गया, बहिष्कोण हो गया। अब इसे बोलते हैं exterior angle. जैसे मैंने इसको कुछ नाम दिया ए बी सी, समझना है ना, इसको दे दिया सपोज डी, तो ये जो angle होता है ए सी डी, ध्यान रखना ये ए सी डी angle बहिष्कोण बता रहा हूँ मैं ना, इस त्रिभुज ए बी सी का, मेरी बात को अच्छे से समझना, त्रिभुज ए बी सी का बहिष्कोण, बहिष्कोण का मतलब exterior angle of triangle A B C, त्रिभुज ए बी सी का बहिष्कोण क्या हो जाएगा, ए सी डी बराबर इसके अंदर वाले को छोड़ना है, बाकी दोनों का सम, यानी कि सी ए बी, एक बार तो ए आ गया प्लस ए बी सी, समझ गए ना आप। ऐसे बहिष्कोण निकाला जाता है, त्रिभुज का exterior angle निकाला जाता है। इस मैं बात करूं इस ट्रायंगल ए बी सी का, तो ट्रायंगल ए बी सी का क्या बहिष्कोण हो जाएगा, ए सी डी, और ए सी डी को लिखा जाता है सी ए बी, मतलब इसके अंदर वाले को छोड़ के इन दोनों angle का सम, ए और बी दोनों का सम, इसे बोलते हैं त्रिभुज का बहिष्कोण निकालना, ठीक है। इस ट्रायंगल में अगर बात करूं अपने यहाँ पर, तो in triangle A O C, A O C triangle लिख रहा है ए ओ सी, इसके अंदर A O C exterior angle of, या फिर ए ओ पी exterior angle A O P, समझ में आ गया, A O P is an exterior angle, यानी कि त्रिभुज ए ओ सी में कोण ए ओ पी बहिष्कोण है। मैंने समझा तो ये बहिष्कोण कैसे निकालते हैं, exterior angle निकालते कैसे। देखो ये जो ट्रायंगल है ए ओ सी दिख रहा है, इसके बाहर ये angle बन रहा है ए ओ पी ये रहा। तो अब हम इसको ए ओ पी क्या लिख देंगे, ए ओ पी इक्वल्स टू इसको छोड़ के उन दोनों का सम, समझ गए, मैंने अभी बताया था आपको इस, क्योंकि ये ओ तो ले रहे हैं अपन, तो ओ के अंदर वाले को भी छोड़ना है, तरीका बता रहा हूँ लिखने का। बाकी क्या बच गया, ए और सी, यानी कि O A C, O A C plus angle O C A, O C A, ठीक है, ये angle का साइन है, तो दोनों का सम, ये exterior ट्रायंगल प्रॉपर्टी होती है, ठीक है, बहिष्कोण की प्रॉपर्टी होती है। तो इसके बाद अपन देखो ए ओ पी इक्वल्स टू, अब एक बात सुनो, यहाँ पर है ए ओ ए सी, ओ ए सी, और ये है ए सी ओ, ए सी ओ, ए सी ओ और ओ ए सी दोनों आपस में बराबर है, ये दोनों angle आपस में बराबर है, इसका मतलब इसको दो इक्वेशन फर्स्ट, और यहाँ पर भी अपने क्या करो, इसको भी ए सी ओ रख लो और ये भी ए सी ओ है ही, और लिख देना फ्रॉम इक्वेशन फर्स्ट, समीकरण एक से। समीकरण एक नहीं देते फिर यहाँ अलग रखते कहाँ से, ठीक है, इसलिए हमने उसको इक्वेशन का नाम दे दिया। तो ए ओ पी बराबर टू ए सी ओ, समझ पा रहे हो।
ये बड़ी इंपॉर्टेंट चीज आ गई समीकरण दो, इक्वेशन सेकंड। अब सिमिलरली करके मेरी बात को ध्यान समझना, सिमिलरली क्यों लिखा, इसी प्रकार अगर अपन पूरा पूरा प्रोसेस इतना करेंगे फिर उसका कोई फायदा तो है नहीं। क्यों? क्योंकि देखो ये जो ट्राइंगल है ना, इसकी ये वाली साइड और ये वाली साइड बराबर, क्योंकि ये रेडियस है, ये रेडियस है। अपन ने अभी ये ट्राइंगल लिया था, ये वाला ओ ए सी, जिसके अंदर प्रॉपर्टी लगा दी अपन ने ये वाली, सेम टू सेम ये है, वही दो रेडियस है, वही आइसोसेलेस ट्राइंगल है, मतलब समद्विबाहु त्रिभुज है, और वही बहिष्कोण प्रॉपर्टी लगेगी बीओपी। बहिष्कोण का मतलब exterior angle प्रॉपर्टी। इसलिए जब सेम टू सेम होते हैं ना तो सिमिलरली करके भी लिखा जा सकता है। जैसे अपने ए ओ पी बराबर टू ए सी ओ लिखा, वैसे अपने इसमें लिख देंगे बी ओ पी। बी ओ पी इसका क्या है, बी ओ पी इसका exterior angle है, मतलब बहिष्कोण है, तो बी ओ पी का मतलब इन दोनों का सम, तो दो बार आएगा, रिपीट होगा, तो अपन ले लेंगे two B C O, B O P बराबर two B C O similarly करके, और ये आ जाएगा समीकरण तीन। बहुत इजी तरीका है ना। अब मेरी बात को समझना, अपने को आंसर चाहिए ए ओ बी बराबर टू ए सी बी। तो हमने सोचा इक्वेशन सेकंड और थर्ड में दिमाग लगाया था अपन, अपन चाहते तो इसको ओ ए सी में भी चेंज कर सकते थे, ओ ए सी ओ ए सी दोनों में टू ओ ए सी होता और फिर वापस जाके इसमें वैल्यू रखते, थोड़ा लंबा पड़ता, लेकिन अपन ने यहीं पर डायरेक्ट इसको ए सी ओ में चेंज किया। दिमाग लगाना है ना, ऐसे नहीं याद होगा, अच्छे से समझ के लर्न कर लो थ्योरम्स को। सोल्यूशन भी क्या है, फिक्स सोल्यूशन है, एग्जाम के अंदर आएगा फिक्स सोल्यूशन करना, टाइम वेस्ट नहीं करना, समझ लोगे तो समझ में आ जाएगा। मैंने दोनों में ही ए सी ओ बी सी ओ मतलब दोनों में सी सी angle रखा है, आप नोटिस किया हो तो ए सी ओ मतलब आधा angle, बी सी ओ मतलब ये आधा angle, दोनों मिलके पूरा angle, सी पूरा बन गया। और यहाँ पर हमें सी पूरा चाहिए ए सी बी, इसलिए मैंने दोनों में सी सी लिया। अब समझ में आ गया आपके? चलो एक बात तो ये समझ में आ गई। दूसरी बात, मैंने इधर ए ओ पी लिया, ए ओ पी इधर बी ओ पी लिया, बी ओ पी दोनों मिलके ए ओ पी, इसका मतलब ए ओ बी भी आ रहा है, इसका मतलब दोनों इक्वेशन को आपस में प्लस कराओ तब आंसर आएगा। हमेशा सॉल्यूशन आंसर को ध्यान में रखते हुए आपको करना है, समझ गए ना। अब अपन क्या कर देंगे, ऐड कर देंगे equation first plus equation second, यानी कि समीकरण एक व समीकरण दो को जोड़ने पर ये आपको थोड़ा स्टेटमेंट लिख देना है। अब इक्वेशन फर्स्ट क्या है, लेफ्ट वाला लेफ्ट ऐड होगा, A O P plus B O P, ठीक है, बराबर इधर टू ए सी ओ है, two A C O plus two B C O. थोड़ा मैं नीचे लिख देता हूँ आपको, तो एक ही लाइन में लिखना है, स्पेस कम है इसलिए। ए ओ पी और बी ओ पी, ए ओ पी और बी, कोई सा ही डायग्राम देख लो, एक ही बात है। ए ओ बी बन गया, ए ओ बी बन गया, और टू दोनों में कॉमन आ रहा है, इसमें भी टू, इसमें भी टू कॉमन, तो अंदर क्या बच जाएगा, एक तो इधर बच जाएगा ए सी ओ, इधर बच जाएगा बी सी ओ, तो मेरी बात समझना, ए ओ बी बराबर टू बाहर रह जाएगा, ए ओ सी, ए ओ सी और बी ओ सी ये मिलके क्या बन जाएगा, देखो इधर आओ, angle क्या है वहाँ पर, ए सी ओ, सॉरी ये मैंने यहाँ ओ लिख दिया गलत, ए सी ओ, ए सी ओ और बी सी ओ दोनों मिलके बन गया ए ओ बी, समझ पा रहे हो। तो ए ओ बी तो ये बन गया A O P plus B O P, angle A O B हो गया, और two A C O, A C O और बी सी ओ मिलके बन गया टू ए सी बी, पूरा का पूरा देखो ए सी बी कंप्लीट बन गया। और यही हमें क्या करवाना था, प्रूव करवाना था, हैंस प्रूव्ड इतनी सीधम। तो मेरी बात फिर से रिवाइज करा दूँ आपको, बहुत ज़्यादा ईजी है। करना क्या है, ये एक समद्विबाहु त्रिभुज है जो आपसे खुद को ही दिमाग लग जाएगा कि दो साइडें बराबर है, एक तो रेडियस से रेडियस दो साइडें जो बराबर होती है तो समद्विबाहु त्रिभुज होता है, आइसोसेलेस ट्रायंगल होता है जिसकी ये दोनों भुजाएं बराबर है। इन दोनों भुजाओं की हेल्प से हमने opposite angle निकाली, इक्वेशन फर्स्ट दे दी। फिर हमने इस, इस पूरी theorem में बहिष्कोण प्रॉपर्टी लगाई है, exterior ट्रायंगल प्रॉपर्टी, जो ये कहता है कि जैसे ये बाहर वाला angle है ना, ये, ये इन दोनों के सम के बराबर होता है, ये बाहर वाला angle इन दोनों सम के बराबर होता है, वो हमने बारी बारी लिख दिया, दोनों को जोड़ते ही आंसर आ गया। तो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट आपकी theorem 12.8 कंप्लीट।